आपकी बॉडी के अंदर क्या होगा अगर आप कम्प्लीटली चीनी को दो हफ्तों के लिए अपनी बॉडी से निकाल दें। ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। I promise इस वीडियो के एंड तक आप बहुत कुछ लर्न करेंगे। चलें फिर स्टार्ट करें। सबसे पहला जो आप डिफरेंस देखेंगे, आपके मुंह की शेप चेंज हो जाएगी, आपका मुंह पतला हो जाएगा। जैसे आप देखें कि मेरा फेस कितना मोटा था और जब मैंने अपनी बॉडी में से चीनी निकाली तो मेरा फेस पतला हो गया। ऐसा लगता है कि जैसे फेस पे एक स्वेलिंग थी जो ख़त्म हो गई है। और दूसरा डिफरेंस आप देखेंगे अपने मिड सेक्शन में। अब मिड सेक्शन में आपको क्यों डिफरेंस नज़र आया है? इसलिए क्योंकि अब आपका लिवर जो है फैट को रिलीज़ कर रहा है। दो हफ्ते तक जब लिवर को चीनी नहीं मिली तो अब आपकी बॉडी फैट को बर्न कर रही है फॉर एनर्जी। बॉडी अपनी एनर्जी दो सोर्सेज से लेती है, फैट फ्यूल एंड शुगर। अब जब आपने अपनी बॉडी में शुगर की कंजम्पशन कम कर दी तो ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी आपकी अपनी फैट को यूज़ करेगी फॉर एनर्जी। तीसरा जो डिफरेंस आप अपनी बॉडी में फील करेंगे वो है आईज़, यानी कि आंखों की बेनाई, आपकी ब्लरीनेस, आपकी विजन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। आपकी बॉडी में सबसे ज़्यादा आपकी आईज सेंसिटिव होती है टुवर्ड्स शुगर। इसीलिए आप देखेंगे जो लोग डायबिटिक होते हैं उनको लेटर ऑन इन लाइफ एक कंडीशन डेवलप हो जाती है जिसे कहते हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी, जो कि रेटिना की डिस्ट्रक्शन को कहते हैं। ये एक मेन नर्व है आपकी आंख के पीछे। सो इन शॉर्ट आपकी आंख सफ़र होगी। और एक और ऑर्गन जो सफ़र होता है चीनी की वजह से वो है किडनीज। जब आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा शुगर होती है, आपके यूरिन में शुगर और प्रोटीन आना शुरू हो जाती है, क्योंकि शुगर आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन कर रही है। जैसे पाइप्स में जंग लग जाता है, इसी तरीके से आपके ब्लड वेसल में बहुत ज़्यादा शुगर होने की वजह से रस्टिक हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। और ये वेसल्स जब किडनी तक जाती हैं तो ये एक और चीज़ को डेवलप कर देती हैं जिसको कहते हैं डायबिटिक नेफ्रोपैथी। तो बेसिकली जब आप शुगर कम लेंगे तो आपका किडनी फंक्शन भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगा और ये आपकी आर्टरीज को भी इफेक्ट करे और इसको डायबिटिक आर्टरीज डिजीज़ भी कहते हैं। और वैस्कुलर डिजीज़। शुगर ना सिर्फ फैट को कन्वर्ट करती है बल्कि कोलेस्ट्रॉल को भी। शुगर कम लेने से आप देखेंगे कि आपका कोलेस्ट्रॉल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि ये ब्रेन को कैसे इफेक्ट करता है। शुगर की कमी से आपकी नर्व्स हील करना शुरू कर देंगी। शुगर ज़्यादा लेने से एक और कंडीशन होती है जिसे कहते हैं पेरिफेरल न्यूरोपैथी। और जब शुगर आप कम लेंगे तो ऑटोमेटिकली ये भी ठीक हो जाएगी। ये बेहतर होगा तो आप देखेंगे आपकी कॉग्निटिव फंक्शन और आपका मूड दोनों बहुत बेहतर हो जाएगा। मैंने हाई फाइबर डाइट लेके ना सिर्फ अपना वज़न कम किया बल्कि ये सारी कंडीशंस को बेहतर किया है। मैं हर खाने से पहले ये फाइबर्स लेती हूँ। ये फाइबर्स मेरी बॉडी में जाके सेवन टाइम एक्सपैंड करते हैं, मेरे ग्लूकोज और इंसुलिन लेवल को कंट्रोल करते हैं, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स मेरी रिवर्स हुई और इसके साथ साथ मेरा वज़न भी कम हुआ।